रुमाल नहीं है मेरे पास, एकदम बंगाली में लागछो गो।
Hello everyone, good evening, sorry good morning, Radhe Radhe. कैसे हैं?
नहीं सॉरी क्यों, ठीक था तुम्हारे लिए गुड इवनिंग है, ठीक है। बस धूप निकला हुआ है इतना सारा, फिर भी गुड इवनिंग ही हो रहा तुम्हारा हैं।
अच्छा, hello everyone, good morning.
फिर hello Everyone.
Hello everyone, good morning, Radhe Radhe. कैसे हैं आप लोग? I hope कि आप लोग बहुत अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे। जैसा कि आप लोगों के साथ मैं बताई थी कि संडे को मुझे कहीं जाना है, तो बस उसी की तैयारी चल रही है, मैं जा रही हूँ। और ये जो मैं बिंदी लगाई हूँ ना, इसी का मजाक उड़ा रहे हैं ये लोग। कैसा लग रहा है बताइएगा, क्योंकि पहले ना मैं ऐसे ही बिंदी लगाया करती थी, इतना बड़ा ही। तो बहुत दिनों बाद मैं सोची चलो लगा कर देखते हैं कैसा लग रहा है, कमेंट कर कर ज़रूर बताइएगा।
मम्मी नहीं है सॉक्स, नहीं है सॉक्स।
हाँ नहीं मिला सर, चलो तो ऐसा
अरे टूना बच्चा भी रेडी है।
चलो
मम्मी देखो कैसे बाल करती है, बोल दी सोजी से कर लेना।
चलो चलो। तुम तो बोल रही कि हम शोभा दीदी से कराएंगे। चलो चलो।
आगे मैया गिर गया है।
सो फ्रेंड, घर से निकलने के बाद आ गई थी छोटे वाली दीदी के घर, क्योंकि यहीं पर सारे लोग एकजुट होंगे, उसके बाद फिर जहाँ जाना है हमें वहाँ जाएंगे। और साथ ही यहाँ हमारे धनबाद में, हमारे सिंदरी में आए हुए थे राहुल गांधी जी, जिनके वजह से हर जगह जुलूस निकल रहा था। और आज का दिन हम लोगों ने बहुत गलत दिन चूज़ किया था, क्योंकि जगह जगह पर जाम लगी हुई थी। तो टाइमिंग हम लोगों ने दिया था कि दो बजे तक हम लोग लड़के वाले के घर में पहुंच जाएंगे, लेकिन हम लोग तीन बजे पहुंचे। तो जाम की वजह से ही प्रॉब्लम हो गया था, तो क्या कर सकते हैं, किसी को मतलब याद नहीं था ऐसा कुछ, और टाइमिंग पहले ही दे दिया गया था जिसकी वजह से। तो फिर हम लोग निकले और देखिए यहाँ पर सब कुछ हो गया है, नाश्ता पानी वगैरह सब कुछ हो गया है। और बाद में हमारे बहुत दूर के रिलेटिव वाले ही निकले हैं, मतलब जान पहचान के ही निकले हैं। तो फिर हम लोगों ने सब कुछ बात फिक्स उक्स हो गया है। अब ये लोग भी आएंगे हमारे घर, तो फिर जो आगे का प्रोग्राम होगा वो होगा। उसके बाद फिर हम लोग घर आ गए और घर आते ही काफ़ी रात हो गया था, मतलब काफ़ी रात नहीं, आठ बज गया था। तो फिर मैं कुछ भी सूट नहीं की, क्योंकि मन नहीं होता है ना सुबह से निकलो और फिर थोड़ी सी हरासमेंट सी हो जाती है। और दूसरी बात कि कुछ बनाए भी नहीं थे हम लोग, भगनी घर में थी मेरी तो वो रोटी बना दी थी, और दिन में मैं चने की सब्जी यानी कि घुगनी बना कर गई थी, तो वो वाला ही रखा हुआ था, मेरा खाने का मन नहीं था। तो फिर हस्बैंड जी भी बोले कि चलो उसी में हो जाएगा, तो इसीलिए मैं सूट वगैरह कुछ नहीं की हूँ। तो ये नेक्स्ट डे का है, सुबह में, यानी कि आज का ही दिन है। अभी ब्लॉग पिछ एक दिन बैक नहीं चल रहा है, रेगुलर वाला ही ब्लॉग चल रहा है क्योंकि बन ही नहीं पा रहा है जिसके वजह से। तो यहाँ पर बच्चों के लिए मैं बना रही हूँ आलू के पराठे, जिसके लिए जब भी मुझे आलू के पराठे बनाने होते हैं ना तो मुझे काफ़ी जल्दी उठना होता है। तो अभी तो खैर बच्चों का थोड़ा सा टाइमिंग चेंज है स्कूल का, थोड़ा लेट जाते हैं बच्चे स्कूल, जिसके वजह से बन जाता है। नहीं तो जब सुबह सुबह जाया करते थे ना तो बड़ा प्रॉब्लम होता था, बहुत सुबह में मुझे उठना पड़ता था। तो चलिए बच्चों को दे देते हैं लंच बॉक्स और बच्चों को भेज देते हैं। फिर फिर उसके पापा भी खा कर चले गए थे। और आज हमारे घर में नींबू ख़त्म हो गया था। जैसा कि आप लोग देखते हैं कि मैं हमेशा नींबू पानी ज़्यादा करके पीती हूँ, सुबह सुबह मेरा मॉर्निंग ड्रिंक यही होता है। लेकिन आज नहीं होने के कारण मैं यहाँ पर पी रही हूँ सौंफ पानी। नींबू पानी के बाद मुझे ये सौंफ पानी बहुत अच्छा लगता है। और साथ ही यहाँ पर बन गई है चाय। गुड़ वाली चाय की रेसिपी भी बहुत बार आया है कि आप कैसे बनाते हैं। हालांकि मैंने कई बार बताया है कि गुड़ वाली चाय कैसे बनाते हैं, लेकिन फिर भी नए नए फ्रेंड्स जुड़ते हैं तो वो लोग पूछते हैं। तो खैर मैं अभी बना बता दूंगी। लेकिन ये जो बनी हुई थी ना, ये चीनी वाली चाय थी। तो चलिए यहाँ पर सौंफ पानी ले लेते हैं। और अब तो गर्मियाँ आ रही हैं, सौंफ हमारे पेट को ठंडा रखता है, तो आप चाहे ना तो इसे सारा दिन पी सकते हैं। तो चलिए फुआ जी के लिए चाय ले लिए हैं और मैं मेरे लिए ले ली हूँ सौंफ पानी। पीते हैं, बात करते हैं, उसके बाद आपसे मिलते हैं।
Hello everyone, good morning, Radhe Radhe. कैसे हैं आप लोग? I hope कि आप लोग बहुत अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे, अपने जीवन में बहुत ही ज़्यादा व्यस्त होंगे। जो लोग भी हमारा वीडियो फर्स्ट टाइम देख रहे हैं, हो सके तो हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर दे, लाइक कर दे एंड शेयर कर दे। सो फ्रेंड, सुबह का जो होता है हमारा काम काज सारा कुछ हो गया है। सारा कुछ काम करने के बाद मैं आ गई हूँ अपने लिए नाश्ता बनाने के लिए। लेकिन क्या बनाऊँ कुछ समझ में भी नहीं आ रहा है। और नहाने के बाद फिर भूख भी लग जाती है, टाइम भी ओवर हो गया होता है। तो इसीलिए मैं सोच रही हूँ आज मैं कड़ी पत्ता लेकर आई हूँ, मैं सोच रही हूँ पोहा या उपमा इसी में से कुछ बना लूँ, क्योंकि फ्रूट्स नहीं है मेरे पास। तो हाँ, तो देखते हैं क्या बनाते हैं। और हमारे बहुत सारे फ्रेंड बोलते हैं कि दीदी आप नाश्ता कितने बजे करते हो? तो डियर, मैं नाश्ता मेरा रोज़ ग्यारह के बाद ही होता है, ग्यारह से बारह के बीच में होता है पर डे। सुबह में भूख भी नहीं लगती है मुझे और काम भी मैं ख़त्म नहीं कर पाती हूँ, क्योंकि मैं थोड़ा सा ना सुबह में अपने आप को टाइम देती हूँ, क्योंकि फिर सारा दिन तो काम काज करना ही होता है। तो जब बच्चे स्कूल चले जाते हैं, हस्बैंड जी भी जब ऑफिस चले जाते हैं ना, उसके बाद फिर मैं अपने आप को थोड़ा सा टाइम देती हूँ, यानी कि फ़ोन वगैरह चेक करना हुआ, अपने माइंड को थोड़ा सा फ्रेश करना हुआ, वो सब करती हूँ, उसके बाद ही काम करती हूँ। तो जिसे करने में मुझे लेट हो जाती है।
तो जिसके वजह से मेरा ये ग्यारह बजे से बारह बजे के बीच में मेरा नाश्ता होता है। तो खैर चलिए ज़्यादा बातें नहीं करते हैं, बनाते हैं पोहा। हमारी एक फ्रेंड थी जो कि कह रही थी कि आप पोहा कैसे बनाती हो दीदी, आपका पोहा बहुत अच्छा लगता है देखने में, हमारा तो गीला हो जाता है। तो चलिए आज शेयर करते हैं कि हम पोहा कैसे बनाते हैं। सो फ्रेंड देखिए यहाँ पर मैं ले ली हूँ पोहा, मैं थोड़ा सा ज़्यादा ही ली हूँ, मैं भी खाऊंगी, अगर कोई और भी खाना चाहेगा तो वो खा लेगा। तो ये ज़्यादा मोटा वाला नहीं है चूड़ा, नॉर्मल सा जो आता है ना वही है। तो इसे ना हम ज़्यादा नहीं धुलेंगे, बस किसी भी छन्नी टाइप में लेकर इसे पानी से थोड़ा सा धुल लेंगे, क्योंकि ज़्यादा धुलने से ही ये गीला हो जाता है। अगर आप एक ही बार में निकाल लेंगे ना तो कभी भी गीला नहीं होगा, बिल्कुल फ्रेश बनेगा। तो चलिए धोते हैं। और इस तरीके से इसे फैला देंगे, क्योंकि एक ही में सब चिपका हुआ रहेगा ना तो फिर वो पानी नहीं छोड़ता है। फिर किसी भी चीज़ में इसे ऐसे करके रख देंगे कि सारा पानी इसका इस तरीके से इस कटोरे में आ जाए। तो चलिए हमारा पोहा मैं धुल कर रख ली हूँ। और तो चलिए फ्रेंड मेरा पोहा धुल गया है, कढ़ाई भी गर्म हो गया है। अब जल्दी से प्याज वगैरह कट करते हैं। वैसे पोहे को अगर घी में बनाइए तो बहुत अच्छा लगता है, खाने के लिए भी हेल्दी हो जाता है और टेस्टी भी लगता है। लेकिन घी ख़त्म हो गई है और मलाई जमी हुई है, लेकिन टाइम ही नहीं मैं निकाल पा रही हूँ, तो जिसके वजह से नहीं कर पा रही हूँ, लेकिन बहुत जल्द।
तो पोहा तो सारे लोग बनाते होंगे, कैसे आप लोग बनाते हैं वो मुझे ज़रूर बताइएगा। मैं जैसे बता बनाती हूँ आप सभी के साथ शेयर कर रही हूँ। तो यहाँ पर मैं ले ली थी सरसों का तेल, उसमें मैं पीनट्स डाल दी थी, उसे थोड़ा सा फ्राई कर ली हूँ। अगर सरसों के तेल के जगह में घी हो तो और अच्छा रहेगा। तो जो बचा हुआ तेल था उसे में मैं डाल दी हूँ राई, यानी कि काला सरसों। वो जब हो गया था उसमें डाल दी थी दो छोटे साइज़ का प्याज था मेरे पास, वो डाल दी हूँ। प्याज डालने के बाद ही मैं कड़ी पत्ता और मिर्ची डालती डाली थी, क्योंकि कड़ी पत्ता को पहले डाल दीजिए ना तो बहुत ही ज़्यादा छींटा पड़ने लगता है, जिसके कारण मैं कड़ी पत्ता को बाद में डालती हूँ। जैसे ही मेरा प्याज अच्छे से भुन गया था, मैं यहाँ पर डाल दी हूँ हल्दी और साथ ही स्वाद अनुसार नमक।
इन सभी को डालने के बाद मैं यहाँ पर डाल दूँगी पोहा, और नींबू भी मैं डाल डाला करती हूँ पोहे में, लेकिन अभी मेरे पास नींबू नहीं थी। आप तो देखें ही, सुबह में भी मैं सौंफ पानी पी थी, तो इसीलिए नींबू नहीं डाली हूँ। और जो मैं पीनट्स भून कर रखी थी उसे भी डालकर अच्छे से सबको मिक्स कर लेंगे। यहाँ पर आप चाहें तो दो तीन चुटकी चीनी भी डाल सकते हैं। और ये चीनी वाली बात ना हमारी एक सब्सक्राइबर ने ही कहा था कि आप इस तरीके से बनाइएगा, बहुत अच्छा लगेगा। वाकई में बहुत अच्छा लगता है, लेकिन जैसा कि आप लोग जानते हैं मैं चीनी यूज़ नहीं करती हूँ, तो मैं नहीं डाली हूँ।
सो फ्रेंड, हमारा पोहा बिल्कुल परफेक्ट बनकर हो गया है तैयार। कड़ी पत्ता की स्मेल ना मुझे बहुत ही ज़्यादा अच्छी लगती है और ये काफ़ी हेल्दी भी है। तो अगर आप रोज़ रोज़ फ्रूट खाकर बोर हो जाते हैं तो इस तरीके का ब्रेकफास्ट आप कर सकते हैं। बिल्कुल भी आपको कोई भी साइड इफ़ेक्ट नहीं है, ना ही इससे आपका मोटापा बढ़ेगा, नहीं, बिल्कुल नहीं। आप इस तरीके का ब्रेकफास्ट कर सकते हैं। और साथ ही हमारे तरफ का मौसम तो मत ही पूछिए, सुबह सुबह धूप निकलती है और फिर थोड़े देर बाद ही बिल्कुल बादल बादल सी हो गई है। तो हमारे तरफ तो ऐसे ही हो रहा है और आप लोग भी बता रहे हो कि आपकी तरफ कैसा हो रहा है। तो चलिए इसे फिनिश करते हैं, उसके बाद फिर किचन में खाना बनाते समय मिलते हैं आप लोगों से थोड़ी देर में।
नहीं आने देगा बाबा, हम जानती है क्या बोल रहा है। हम बोले कि ना, हम बोले ना तो हमको बोल रहा, हमको बोल रहा तुम क्या।
सो फ्रेंड, चले आइए आप लोग भी हमारे साथ खा लीजिए गर्मा गर्म पोहा, जो कि बहुत ही ज़्यादा टेस्टी है और हेल्दी तो है ही। अच्छा हाँ, अब पोहा के बारे में भी लोग पूछेंगे, आप लोग पूछेंगे कि दीदी क्या हम रोज़ खा सकते हैं? तो जी नहीं डियर, बिल्कुल नहीं, रोज़ नहीं खाइएगा, ये कभी-कभी खाइएगा, सप्ते में एक से दो दिन आप खाएंगे तो बहुत अच्छा रहेगा। आपको लगता है कि वेट लॉस में कुछ ऐसा चीज़ हो जो हम रोज़ खा सकते हैं, तो वो है फ्रूट्स। आप प्रतिदिन सुबह के नाश्ते में फ्रूट्स खाइए, कोई भी बुराई नहीं है, लेकिन इन सभी को रोज़ रोज़ खाइएगा तो शायद थोड़ा सा हैवी फील हो जाए या फिर वेट लॉस होने में ना थोड़ी सी परेशानियां लाए, इसीलिए रोज़ रोज़ नहीं।
सो फ्रेंड, अभी मैं फिर से आ गई हूँ किचन में दोपहर का खाना बनाने के लिए। तो दाल चावल तो बन गया है और यहाँ पर मैं आलू की भुजिया को कट करके रखी हूँ। तो आलू की भुजिया बनाऊँगी और साथ ही सोयाबीन कबाब बनाऊँगी। तो उसके लिए भी मैंने बेसन को मतलब भून ली हूँ, मैं इसे भी भून कर रख दी हूँ। तो सबसे पहले अब बना लेते हैं आलू की भुजिया और उसके बाद फिर लास्ट में उसे बनाएंगे, क्योंकि अभी कोई खाना तो खाएगा नहीं, लेट से सारे लोग खाएंगे। और मुझे आ रही है बहुत ज़ोरों की नींद, लेकिन कुछ कर नहीं सकते हैं, घर का काम तो करना ही पड़ता है।
और जब नींद आती है ना तब मुझे जाकर किचन में बोरिंग लगती है, वरना मैं किचन से जल्दी बोर होती नहीं हूँ वैसे। लेकिन आज नींद आ रही है बहुत ज़ोरों की, तो ऐसा लग रहा है कि काश खाना बनाना नहीं रहता, लेकिन खाना तो वही बनाना ही पड़ता है हमें, चाहे जो हो जाए। अकेले रहने से ना यही हाल होता है। और जब आपको कुछ करने का मन हो ना तब ज़्यादा सब कुछ आपके घर में ख़त्म हो जाएगा। जैसे कि अभी इसमें तेल नहीं है, तेल डालना है अभी। सो फ्रेंड, आप सभी के घर में क्या क्या खाना बन रहा है वो भी हमें कमेंट कर कर ज़रूर बताइएगा। और सॉरी, मैं करीब दो दिनों से आप सभी के कमेंट का रिप्लाई नहीं कर पा रही हूँ, बस इसी तरीके का जो भागम दौड़ हो रहा है ना, जिसके वजह से नहीं कर पा रही हूँ। और एक और कमेंट आया था हमारी किसी फ्रेंड ने, सॉरी डियर, उनका नाम मुझे याद नहीं है, तो वो कह रही थी कि दीदी आप अपने मायके के बारे में भी बताया करें, आप मायके नहीं जाती हैं क्या, वहाँ के बारे में आप नहीं बताती है। तो ऐसा नहीं है डियर, मैं मायके जाती हूँ लेकिन बहुत कम जाती हूँ। और ऐसा नहीं है कि इधर मैं बहुत घूमते रहती हूँ। जो लोग हमारे पुराने फ्रेंड्स हैं वो लोग जानते हैं कि मैं बाहर ज़्यादा नहीं जाती हूँ, बहुत कम जाती हूँ। और मायके भी जाती हूँ ना तो ज़्यादा हुआ तो एक से दो दिन, वरना नहीं, वो भी रक्षाबंधन में सिर्फ। और ऐसे अगर कभी गई तो सुबह में गई, शाम तक वापस। ऐसे ही होता है मेरे साथ, क्योंकि फिर क्या होता है ना, हस्बैंड जी का खाने का थोड़ा सा प्रॉब्लम हो जाता है, बाहर का चीज़ फिर खाना पड़ जाता है, जिसकी वजह से मुझे फिर से वापस तुरंत आना पड़ जाता है। और मायके जाने के बाद मैं ब्लॉग वगैरह उत-, उतना नहीं बनाती हूँ, तो इसीलिए आप सभी को लगता होगा कि मैं मायके नहीं जाती हूँ। तो ऐसा नहीं है, मैं मायके जाती हूँ लेकिन बहुत कम जाती हूँ, तो यही बात है। और मैं ससुराल में उतना, मैं ससुराल में बहुत कंफर्टेबल फील करती हूँ वीडियोस बनाने के मामले में। मायके में थोड़ा सा मुझे ना डर सा लगता है, तो इसीलिए मैं वहाँ पर उतना ब्लॉगिंग वगैरह नहीं करती हूँ। और बहुत दिनों बाद जाती हूँ ना तो समय का पता नहीं चलता है, सभी से बातें करते हुए टाइम बीत जाता है और फिर मैं ब्लॉग नहीं बना पाती हूँ। तो यही सब है। लेकिन हाँ, अब मैं जब भी जाऊँगी ना तो कोशिश करूँगी कि वहाँ से भी मैं ब्लॉगिंग किया करूँ, आप सबको दिखाया करूँ मायके का भी, क्योंकि बहुत बार कमेंट आते हैं। तो खैर इस बात का भी ख्याल रखना होगा। तो चलिए, तेल गर्म हो गया है, आलू की भुजिया को बना लेते हैं। और सोयाबीन कबाब को तो और सोयाबीन कबाब का तो मैं रेसिपी बहुत बार डाली हूँ। और किसने किसने बनाया है आप किसी ने भी नहीं, दो तीन कमेंट आए थे, दो तीन कमेंट आए थे कि दीदी हम लोगों ने बनाया है, बहुत अच्छा लगता है, हमारे बच्चों को भी बहुत अच्छा लगता है। तो ये सुन के ना डियर मुझे बहुत अच्छा लगा कि चलो मैं आप सभी के साथ कुछ भी शेयर करती हूँ तो आप सभी को पसंद आता है, और क्या चाहिए। सो फ्रेंड, फिर से मैं आ गई किचन में और अभी मैं सभी के लिए खाना निकाल रही हूँ क्योंकि सारे लोग आ गए हैं तो इसीलिए खाना निकाल रही हूँ। यहाँ पर मैं कर रही हूँ कबाब को गर्म। सो फ्रेंड, उन लोगों को मैं खाना देकर आ गई हूँ और साथ ही यहाँ पर गर्मा गर्म बना ले रही हूँ कबाब ताकि जल्दी से उन्हें जाकर दे दूँ। सो फ्रेंड, यहाँ पर कबाब तैयार, यहाँ पर मेरी भी थाली लगकर हो गई है तैयार, उन लोगों को खाना दे दी। तो अब चलिए खाना लेते हैं और चलते हैं क्योंकि उन लोगों का खाना मैं पहुँचा कर आ गई हूँ, मिष्टी का और उसके पापा का। और ये यहाँ पर रोटी खाने की तैयारी कर रहा है। सो फ्रेंड, हमारा खाना पीना
फिर अरे खाना और पीना।
मतलब हम हम लोगों ने खाना पीना खा लिया है, पानी नहीं पिए हैं, ठीक ना, हो गया है। उसके बाद फिर बर्तन भी धुल ली हूँ मैं, साथ ही कपड़े वगैरह सब लेकर आ गई हूँ। बस अब घर को समेटते हैं, झाड़ू लगाते हैं। जब तक बच्चे स्कूल से नहीं आते हैं तब तक घर एकदम जैसे मैं साफ करती हूँ वैसे ही रहता है। जैसे ही बच्चे आ जाते हैं बस थोड़ा बहुत तो होता ही है खराब, और सबके बच्चे करते होंगे तो।
मेरे बच्चे को छोड़ के।
अच्छा, इनके बच्चे यानी कि इनकी बेटी अपनी बेटी के बारे में हमेशा तारीफ करते रहेंगे और बोलेंगे उस, उससे कोई भी काम मत करवाओ। बताइए ऐसा क्या होता है? बच्चों को काम सीखना चाहिए अपने लिए। तो चलिए फ्रेंड, आज के लिए यहीं तक रहने देते हैं, कल फिर मिलते हैं, क्योंकि फिर नहीं तो फिर आप लोग भी बोर हो जाइएगा। ये वाला ब्लॉग बहुत लंबा हो गया है क्योंकि कल से चल रहा है ना, तो आप लोग फिर बोर हो जाइएगा, इसीलिए आज का ब्लॉग यहीं तक रहने देते हैं। आप लोग हमेशा इसी तरीके से खुश रहें, मस्त रहें, तंदुरुस्त रहें और हमारे ब्लॉग को रोज़ रोज़ देखा करें, हमारे वीडियोस को शेयर किया करें, हमारे वीडियोस को लाइक किया करें और मुझे सपोर्ट किया करें ताकि मैं आगे भी ब्लॉग बना सकूं। तो आप लोग इसी तरीके से खुश रहें। बाय, कल फिर मिलते हैं। बाय।
Bye bye.